शराब, पार्टी और डीजे पर डांस, फिर नाबालिग की गैंग रेप के बाद हत्या। असम के डिब्रूगढ़ में चौंकाने वाली घटना। गुवाहाटी, असम के डिब्रूगढ़ ज़िले के एक चौंकाने वाली घटना सामने आई है। यहाँ एक सत्रह साल की लड़की का अपहरण कर सामूहिक बलात्कार किया गया। इसके बाद उसकी बेरहमी से हत्या कर दी गई। मामले में चार युवकों को गिरफ़्तार किया गया है। पुलिस ने कहा कि चार संदिग्धों को गिरफ़्तार किया गया। कथित घटना रविवार रात ज़िले के बानीपुर ठेकेरी गाँव इलाके में हुई। गिरफ़्तार किए गए चारों संदिग्ध डिब्रूगढ़ शहर के रहने वाले हैं, जिनकी उम्र 17 से 21 साल के बीच है। पुलिस ने दावा किया कि रविवार देर रात शिकायत मिलने के बाद उन्होंने फ़ौरन कार्रवाई की। एक अधिकारी ने कहा कि हमें पता चला कि बानीपुर क्षेत्र के एक घर में एक लड़की का शव लटका हुआ पाया गया। बाद में लड़की के रिश्तेदारों की ओर से शिकायत दर्ज कराने के बाद हमने मामला दर्ज किया। पुलिस की ओर से नाबालिग बताई गई लड़की कथित तौर पर रविवार दोपहर कुछ निजी काम के लिए डिब्रूगढ़ शहर के लिए निकली थी, लेकिन वापस नहीं आई। पुलिस ने कहा कि परिवार के सदस्य लड़की की तलाश कर रहे थे। उसका फ़ोन भी बंद था। ऐसा माना जा रहा है कि लड़की कुछ लड़कों को जानती होगी और अपराध स्थल पर ले जाने से पहले उसे कोई नशीली चीज़ दी गई होगी। शव को पोस्टमार्टम के लिए डिब्रूगढ़ के असम मेडिकल कॉलेज और अस्पताल भेज दिया गया। पुलिस ने कहा कि हमने स्थानीय लोगों से कथित घटना के बारे में कई बातें सुनी हैं। हमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिलने के बाद मौत का सही कारण पता चलेगा। इस बीच एक स्थानीय व्यक्ति ने दावा किया कि रविवार को लड़कों का एक समूह ढेकेरी गाँव के एक घर में पार्टी कर रहा था। वे घर के अंदर और बाहर मारिजुआना और शराब पी रहे थे। उन्होंने कहा कि हमने उन्हें शोर शराबे वाली पार्टी करते हुए देखा। बाद में उनके चले जाने के बाद पड़ोसियों को घर के अंदर एक लड़की का लटका हुआ शव मिला। पुलिस द्वारा मामले में चार युवकों को गिरफ़्तार किया गया है, जबकि रविवार की पार्टी में कुछ और लड़के भी थे। पुलिस अधीक्षक श्वेतांक मिश्रा ने कहा कि मामले की जाँच की जा रही है। हम फ़िलहाल अधिक जानकारी नहीं दे सकते।